पढ़ने वालों को मेरा सलाम। दोस्तों, आप सभी ने कभी ना कभी अपने जीवन में एक एक्सपेरिमेंट जरूर किया होगा या होते हुए देखा होगा। आप सभी ने कभी ना कभी अपने बालों से कंघी की होगी और फिर उस कंघी की सहायता से कागज़ के छोटे-छोटे टुकड़े जरूर उठाए होंगे। तब आपके मन में ऐसा सवाल जरूर आया होगा कि ऐसा आखिर क्यों हो रहा है, ये छोटे-छोटे टुकड़े कागज़ के कंघी की तरफ अट्रैक्टेड क्यों हो रहे हैं और सिर्फ छोटे-छोटे ही क्यों हो रहे हैं, बड़े-बड़े क्यों नहीं? क्या कोई खास प्रॉपर्टी है जिसकी वजह से ये कागज़ के टुकड़े अट्रैक्ट हो रहे हैं? तो आपके इन सारे सवालों का जवाब आज आपको इस वीडियो में मिलेगा। तो चलिए पढ़ाई शुरू करते हैं। तो सबसे पहले कुछ चीज़ें रिकॉल करते हैं। आप याद कीजिए, आपने पढ़ा होगा बोर्स एटॉमिक मॉडल, जिसमें सेंटर में होता था न्यूक्लियस और न्यूक्लियस पे होता था positive charge because of protons, और न्यूक्लियस के चारों तरफ इलेक्ट्रॉन्स घूमते रहते थे फिक्स्ड ऑर्बिट में। और अगर कोई एक्सटर्नल इन्फ्लुएंस नहीं है तो इस कंडीशन में जो सेंटर होता था निगेटिव चार्ज का, वो लाई करता था न्यूक्लियस पे। यानी कि इलेक्ट्रॉन्स जो चारों तरफ घूम रहे थे, अगर हम उनका सेंटर देखें, सेंटर ऑफ चार्ज देखें, तो कहाँ मिलेगा? न्यूक्लियस पे। और न्यूक्लियस में क्या होता था? पॉजिटिव चार्ज, यानी कि पॉजिटिव और नेगेटिव चार्ज दोनों का सेंटर एक ही है। तो ऐसे मॉलिक्यूल्स को बोलते थे नॉन पोलर, राइट? यानी कि इनमें कोई भी पोल्स नहीं है, सब कुछ एक ही जगह है। वही मान लीजिए किसी तरीके से अगर आपने इलेक्ट्रॉन के क्लाउड को थोड़ा सा पीछे खिसका दिया, यानी कि एक डायरेक्शन में शिफ्ट कर दिया, जो कि पहले था सिमेट्रिक हर डायरेक्शन में, तो आपको क्या दिखेगा कि इलेक्ट्रॉन का जो डेंसिटी है किसी एक डायरेक्शन में ज़्यादा है, ठीक। तो यानी कि अब यहाँ पर क्या होगा कि जो इलेक्ट्रॉन का जो सेंटर था चार्ज डेंसिटी का, वो थोड़ा सा अलग हो जाएगा पॉजिटिव चार्ज डेंसिटी के सेंटर से। यानी कि हमारे पास अब दो सेंटर होंगे, एक पॉजिटिव चार्ज के लिए, एक नेगेटिव चार्ज के लिए, और दोनों के बीच में थोड़ी सी कोई डिस्टेंस होगी। तो ऐसे मॉलिक्यूल या ऐसे एटम को बोलते हैं हम लोग पोलर, राइट। सिंबल आपको यहाँ पे दिख रहा है, जो सेकंड नंबर का है ये हो गया आपका पोलर, क्योंकि इसमें आपको दो सेंटर दिख रहे हैं, ठीक है, एक पॉजिटिव के लिए एक नेगेटिव के लिए। वहीं आपका जो फर्स्ट नंबर पे दिख रहा है ये है नॉन पोलर, ठीक है। जब नॉन पोलर है तो सिमेट्रिक है, राइट। चलिए अब इस नॉलेज का यूज करेंगे हम लोग आके। अभी आप ये जो इनका रिप्रेजेंटेशन है शॉर्ट फॉर्म में, इसको आप याद रखिएगा, ठीक है। अब हम लोग देखने जा रहे हैं charging by induction. So induction इसका क्या मतलब है? अभी हमने देखा था फ्रिक्शन वाले लेक्चर में कि हम दो बॉडी को रब कर रहे थे आपस में और चार्ज जनरेट हो रहा था। तो यहाँ पे कैसे हो रहा है? यहाँ पे हो रहा है कि हम एक चार्ज बॉडी को एक न्यूट्रल बॉडी के पास लेके जाएंगे लेकिन टच नहीं करेंगे, यानी कि चार्जिंग विदाउट टचिंग, ठीक है, चार्जिंग विदाउट टचिंग।
ठीक है। सो एक्चुअली क्या होगा कि हमारे पास होगी एक चार्ज्ड बॉडी, इसको हम लोग एक न्यूट्रल बॉडी के पास लेके जाएंगे और कुछ इंटरेक्शन होगा जिसकी वजह से जो न्यूट्रल बॉडी है इसमें पोलैरिटी डेवलप हो जाएगी। जो भी हमने देखा ना कि पॉजिटिव चार्ज और नेगेटिव चार्ज थोड़ा सा उनका जो सेंटर है दूर दूर हो गया है, जो पहले एक ही जगह था। ठीक है, बात समझ में आ रही है? ठीक है, तो इसको बोलते हैं हम लोग charging by induction. अब थोड़ा सा डिटेल में देखते हैं कि ऐसा एक्चुअली में हो कैसे रहा है। ठीक है, देखिए तो मान लीजिए आपके पास यहाँ पे कोई न्यूट्रल बॉडी है। ठीक है, अब हम इस न्यूट्रल बॉडी के पास एक ऑलरेडी चार्ज बॉडी लेके आए हैं। अब वो चार्ज उस बॉडी पे कैसे आया अभी के लिए वो इंपॉर्टेंट नहीं है, अभी लिए इंपॉर्टेंट है कि उसके पास एक चार्ज है। ठीक है, हमारे पास यहाँ पे एक चार्ज बॉडी है, हम इसको एक न्यूट्रल बॉडी के पास लेके गए, तो जैसे हम पास लेके गए क्या होगा, अभी हमने देखा था क्या कि हम लोग जानते हैं same charge repel each other, opposite charge attract, right. तो मान लीजिए हमारे पास ऐसा ऑब्जेक्ट है जिसमें पोलैरिटी डेवलप हो सकती है। ठीक, तो क्या होगा, ये जो पॉजिटिव चार्ज है आपको दिख रहा है, ठीक है, ये जो आपको पॉजिटिव चार्ज दिख रहा है ये उसके जो नियर बाई एटम्स होंगे सरफेस पे, वहाँ पर जो नेगेटिव चार्ज होगा उसको अट्रैक्ट करेगा, पॉजिटिव चार्ज को रिपेल करेगा, राइट। जिसकी वजह से क्या डेवलप हो जाएगी उस एटम में जो सरफेस पे है एक पोलैरिटी, राइट। सो क्योंकि हमारे पास पॉजिटिव चार्ज था, एटम में क्या होगा, नेगेटिव इधर और पॉजिटिव, नेगेटिव चार्ज पास आ गया, राइट। अब ये एक एटम में हुआ, यही सेम काम ये, ये खुद एटम अपने बगल वाले को ट्रांसफ़र कर देगा, यानी कि पहले इसमें पोलैरिटी डेवलप होगी, फिर इस पोलैरिटी का यूज करके ये अपने बगल वाले में सेम पोलैरिटी डेवलप करेगा, और ये तब तक चलता जाएगा जब तक कि उस ऑब्जेक्ट की सरफेस ना आ जाए। ठीक, सो स्टार्टिंग देखिए ये वाला था यहाँ पे, फिर इसके आगे वाले में ट्रांसफ़र हो गया ये वाला, फिर इसने अपने लास्ट वाले, राइट, पोलैरिटी डेवलप हो गई। तो और आप ध्यान से देखें यहाँ पे, देखिए आपको यहाँ पे क्या दिख रहा है, सबसे पास वाले साइड आपको दिख रहा है यहाँ पे नेगेटिव चार्ज, राइट, और सबसे दूर तरफ दिख रहा है क्या, पॉजिटिव चार्ज। बीच में वही plus minus plus minus, right. अब मान लीजिए इतना डिस्टेंस है और इनके बीच हमें पता है कि प्रैक्टिकली बहुत थोड़ी सी डिस्टेंस होती है, तो अगर हम लोग ध्यान दें तो हम इन सारी चीज़ों को कंप्लीटली ऐसा बोल सकते हैं कि अब इन चीज़ों दोनों ने, इन लोगों ने अपनी ग्रुपिंग कर ली, ग्रुपिंग कर ली, और चूँकि बहुत डिस्टेंस कम है तो हमें बीच में कोई ज़्यादा इफेक्ट नहीं मिलेगा, हमें जो रिजल्टेंट इफेक्ट मिलेगा वो मिलेगा कुछ इस तरीके से, यानी कि जो नेट वाला चार्ज है वो सिर्फ हमें बाउंड्री पे दिख रहा है, और जो बीच का है वो लगभग लगभग कुछ इस तरह से हो गया कि उसने आपस में एक दूसरे का इफेक्ट कैंसिल आउट करके दे दिया है, तो हमें मिलेगा ये फाइनल रिजल्ट है। तो इसको ही बोलते हैं charging by induction. तो हुआ क्या, एक न्यूट्रल बॉडी थी, सिमेट्रिक चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन था, हम उसके पास एक कोई चार्ज बॉडी लेके आए, उस चार्ज ने अपोजिट चार्ज को अट्रैक्ट किया, सेम चार्ज को रिपेल किया। ये हुआ पहली लेयर के साथ किसी बॉडी की। फिर यही पहली जो लेयर थी एटम्स की, उसने किया दूसरी लेयर ऑफ एटम्स के साथ, और ये तब तक होता चला गया जब तक कि लास्ट सरफेस नहीं आ गया, क्योंकि सरफेस के बाहर तो इलेक्ट्रॉन कूद नहीं जाएगा, इतना पावरफुल चार्ज है नहीं कि वो उसको वहाँ से इजेक्ट करवा दे, राइट। सो इतनी बात क्लियर है। तो हमें रिजल्टेंट इफेक्ट ये मिलेगा कि जो बल्क, जो अंदर के जो सरफेस के अलावा जो भी एटम्स थे उनका इफेक्ट आपस में एक दूसरे को क्या हो गया, मिक्स हो गया, कंबाइंड हो गया, कंबाइंड होके रिजल्ट उसका लगभग जीरो हो गया। तो हमें रिजल्टेंट क्या मिले, जो बाउंड्री पे रहे, राइट। यहाँ तक क्लियर है। अब क्या ये परमानेंट है? नहीं, ये तभी तक रहेगा जब तक बाहर एक चार्ज रखा हुआ है। क्यों? यही तो भाई साहब इंड्यूस करवा रहे हैं। अगर हम इसको हटा दें किसी तरीके से, ये इंड्यूस चार्ज हट जाए, एक्सटर्नल चार्ज हट जाए, तो सिचुएशन क्या होगी, बैक टू वर्क, जहाँ से स्टार्ट हुई थी तो वहीं स्टार्टिंग में चली जाएगी। यानी कि ये जो पोलैरिटी डेवलप हुई है ये पोलैरिटी ख़त्म हो जाएगी और आप फिर से पहुंच जाएंगे स्टेज वन, यानी कि न्यूट्रल स्टेट। इतना क्लियर है ये कैसे हुआ? अच्छा, तो अब बात आती है क्या ये हर किसी में हो सकता है, राइट? क्या कोई भी आ, हम लोग कंपाउंड ले लें सब में कुछ ऐसा हो जाएगा? तो आंसर है नो, सब में नहीं हो सकता है। तो किस में होगा? ऐसे एटम्स, ऐसे मॉलिक्यूल्स या ऐसे कंपाउंड जिनमें या तो फ्री इलेक्ट्रॉन्स हैं या फिर लूजली हेल्ड इलेक्ट्रॉन है, थोड़ा सा लूज है, ठीक है, ठीक। क्यों लूजली हेल्ड है? तो बाहर का एक्सटर्नल का इफेक्ट पड़ सकता है, अदरवाइज करेगा नहीं। तो ये दो प्रॉपर्टी किस में होती है? या तो मेटल हो, या बोल सकते हैं हम कंडक्टर हो, या फिर dielectrics हो, ठीक है, dielectrics हो, उन दो में प्रॉपर्टी होती है। तो कंडक्टर्स और dielectrics में ऐसा आपको मिलेगा। dielectrics के बारे में हम लोग डिटेल में सेकंड चैप्टर में पढ़ेंगे, अभी के लिए ऐसा समझ लीजिए dielectrics ऐसे कंपाउंड हैं जिनमें पोलैरिटी डेवलप की जा सकती है, ठीक है। सो तो बात करते हैं क्या insulator में ऐसा हो सकता है?
तो इसका आंसर है नहीं, इंसुलेटर्स में नहीं हो सकता। क्यों? क्योंकि जो insulator होते हैं वो अपने इलेक्ट्रॉन्स को बहुत ही टाइटली हेल्ड किए होते हैं, जिसकी वजह से उनका शिफ्टिंग नहीं हो पाता है, राइट। क्लियर है इतनी सी बात? ओके। अच्छा, अब बात करते हैं कि क्या हम सिर्फ लाइट ऑब्जेक्ट्स को ही उठा पाएंगे या कभी हैवी को भी उठा पाएंगे। तो इसके लिए दो बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ आपको याद रखनी है। क्या? पहली बात कि कोई भी बॉडी कितना चार्ज ले सकती है उसकी कैपेसिटी होती है, वो कैपेसिटी उस ऑब्जेक्ट के साइज पे डिपेंड करती है, ठीक। अच्छा, एक बात। दूसरी बात, हम लोग क्या जानते हैं, हम लोगों को अच्छे से पता है कि एक जनरल ऑब्जर्वेशन है कि हम लोग जानते हैं अगर चार्ज ज़्यादा होगा तो अट्रैक्शन या रिपल्सन ज़्यादा होगा, साथ ही अगर डिस्टेंस ज़्यादा हो तो अट्रैक्शन रिपल्सन कम होगा। यानी दो चीज़ें होनी चाहिए, चार्ज ज़्यादा होनी चाहिए, डिस्टेंस कम होनी चाहिए, राइट। अब हमें पता है कि किसी बॉडी पे चार्ज लेने की कैपेसिटी है, तो मान लीजिए हमने किसी बॉडी को बहुत ज़्यादा चार्ज दिया किसी एक पॉइंट पे, अगर वो उसकी कैपेसिटी से ज़्यादा होगा तो क्या होगा, वो चार्ज लीक आउट कर जाएगा, यानी कि लिमिटेड चार्ज ही बचेगा। आया तो बहुत, बट हमारे पास कैपेसिटी भी बहुत कम है तो थोड़ा ही हमारे हाथ में, बाकी बाहर चला गया, ठीक, चला, ठीक है। तो यानी कि लिमिटेड चार्ज रहेगा तो लिमिटेड फोर्स ऑफ अट्रैक्शन पैदा कर पाएगा, एक बात। दूसरी बात, मान लीजिए कि हम कंडक्टर ले आए या कोई बड़ी बॉडी ले आए, तो जब हम बड़ी बॉडी लेके आ रहे हैं उसकी कैपेसिटी ज़्यादा हो जाएगी, तो हम उसे चार्ज जो दे रहे हैं उसकी पूरी बॉडी पे फैल जाएगा। जब बड़ी बॉडी पे फैलेगा तो क्या हो जाएगा, उसकी इफेक्टिव डिस्टेंस है किसी दूसरी बॉडी से वो बढ़ जाएगी, तो अगेन डिस्टेंस बढ़ने पर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन कम हो जाएगा, तो जिसकी वजह से फोर्स की जो एक लिमिटिंग वैल्यू ही बचती है, यानी कि बहुत ज़्यादा फोर्स जनरेट हो नहीं सकता। अब किसी बॉडी को लिफ्ट करना है तो फोर्स क्या होना चाहिए, वेट से ज़्यादा, राइट। लेकिन फोर्स की तो एक लिमिटिंग वैल्यू ही है, उससे ज़्यादा हो नहीं सकता है। इसकी वजह से हैवी ऑब्जेक्ट्स को उठाना इम्पॉसिबल है, राइट। तो induction से हम लोग केवल हल्के ऑब्जेक्ट्स को उठा सकते हैं। I hope तीनों डाउट यहाँ तक क्लियर है। अब थोड़ा सा हम लोग इसके numericals देखते हैं। हाँ, उसके पहले एक चीज़ और जो बहुत इंपॉर्टेंट है कि कितना चार्ज इंड्यूस हो सकता है, कुछ भी हो जाएगा, राइट। तो अभी के लिए आप समझ लीजिए चार्ज जो भी जितना भी इंड्यूस होगा वो हमेशा जो चार्ज हम बाहर से लेके आए हैं उससे कम ही होगा या उसके बराबर हो सकता है। कैसे? उसका एक फॉर्मूला है, हाँ, Q induced is equal to minus Q one minus one upon K, right. Q dash मतलब यहाँ पे इंड्यूस्ड चार्ज है जो कि आपकी न्यूट्रल बॉडी में पैदा होगा अगर आप कोई एक्सटर्नल चार्ज लेके आओगे। ये जो क्यू दिख रहा है यहाँ पे, ये एक्सटर्नल चार्ज है, ठीक है, ये क्यू डैश है आपके जो किसी एक एंड पे जनरेट हो रहा है, ठीक है। अब One minus one upon K, K होता है डाई इलेक्ट्रिक कांस्टेंट, ठीक, इसको हम लोग सेकंड चैप्टर में देखेंगे, अभी के लिए समझ लीजिए डाई इलेक्ट्रिक कांस्टेंट होता है। और ये जो है डाई इलेक्ट्रिक कांस्टेंट, इसकी वैल्यू वन से स्टार्ट होके इनफाइनाइट तक जाती है। वन वैल्यू होगी फ्री स्पेस के लिए जहाँ पे कुछ भी नहीं है, कोई मैटर नहीं है, और इनफाइनाइट होगी मेटल के लिए, ठीक, जैसे आयरन है, कॉपर है, बाकी सबकी वैल्यू इनके बीच में होगी, ठीक। अब अच्छा, अब एक अच्छा डाई इलेक्ट्रिक वो है जिसमें इसकी वैल्यू थोड़ी सी ज़्यादा हो, ठीक है। जैसे जैसे इसकी वैल्यू कम होती चली जाएगी, हम कहाँ जा रहे हैं, insulator की तरफ, ठीक, ओके। आई होप यहाँ तक आपको क्लियर है, ठीक है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। तो अब हमारे पास कुछ एग्जाम्पल्स हैं, numericals हैं, इनसे हम लोग इसका कॉन्सेप्ट को और अच्छे से समझेंगे। तो सवाल आपके पास यहाँ पे ये है कि हमारे पास दो बॉडीज़ हैं, ठीक है, दो मेटल है, दो मेटल बॉडीज़ हैं, और इन मेटल बॉडीज़ के पास हम लोग एक चार्ज बॉडी लेके आते हैं जो आपको यहाँ पे दिख रही है। तो अब क्या होगा इनके बीच में, ठीक है। अच्छा, मैं आपको यहाँ याद दिला दूँ कि हम लोग बार-बार पूरे पोलर नहीं बनाएंगे, हम लोग सिर्फ बाउंड्रीज पे बनाएंगे और आप समझ लीजिएगा बीच में कैसा स्ट्रक्चर रहेगा, ठीक है। तो जैसे ही हम लोग ये जो न्यूट्रल बॉडीज़ हैं इनके पास एक चार्ज बॉडी लेके आएंगे तो क्या करेगा, ये चार्ज इंड्यूस करेगा, राइट। अब पॉजिटिव चार्ज लेके आए हैं तो नियर बाई क्या होना चाहिए, नेगेटिव चार्ज, राइट। सो हमें मिल गया यहाँ पे नेगेटिव चार्ज। अब पॉजिटिव चार्ज कहाँ तक जाएगा, जहाँ तक उसके पास ऑप्शन अवेलेबल है। तो देखो यहाँ पे ये दोनों टच कर रहे हैं, ठीक है, टच कर रहे हैं, यानी कि चार्ज अगर यहाँ पे जनरेट हो, ठीक है, चार्ज अगर यहाँ पे जनरेट जो भी हुआ होगा वो लीक होके कहाँ जा सकता है, दूसरे वाले में, राइट। तो अब ये यहाँ से ट्रांसफ़र होके कहाँ पहुँच जाएगा, दूसरे वाले में, आपको यहाँ पे मिलेगा इसकी बाउंड्री पे। क्लियर नहीं इसी बात, राइट। अच्छा, अब सवाल ये है कि अभी हमारे पास चार्ज बॉडी रखी हुई है, ठीक है। अब हमने जो मेटल चिपके हुए थे ना, तो थोड़ा सा दूर कर दिया है, बहुत ज़्यादा दूर नहीं, थोड़ा सा, इनके बीच एक थोड़ा सा डिस्टेंस बना दिया है, ठीक है। अब क्या हो रहा होगा देखो, तो जैसे ही हम लोग ऐसा करेंगे, हमारे पास यहाँ पे नेगेटिव चार्ज तो था ही, ये तो भैया पॉजिटिव चार्ज से अट्रैक्टेड है, ये कहीं नहीं जा रहा छोड़ के इसको, ये तो यहीं रहने वाला है। और पॉजिटिव चार्ज था दूसरी बॉडी पे, बॉडी हमने स्पेस कर दिया थोड़ा सा, तो ये यहाँ का यहाँ का यहीं रहेगा। नाउ अब हम लोग जाते तीसरे केस पे। मान लीजिए अब हमने जो रॉड थी हमारी एक्सटर्नल रॉड, हमने इसको हटा दिया है। अब क्या होगा सोचो। अब दोनों मेटल हैं, दोनों के पास चार्ज है, एक के पास पॉजिटिव एक नेगेटिव, तो ये चार्ज क्या करेंगे, अब तो अट्रैक्ट करेंगे, राइट। तो अगर एक्सटर्नल रॉड हम हटा दें तो यहाँ पे हमें दिखेगा कि यहाँ पे है नेगेटिव चार्ज और यहाँ पे आ जाएगा पॉजिटिव चार्ज, राइट। ठीक, थोड़ा सा दूर पर, ठीक है, इनके बीच डिस्टेंस अभी थोड़ी सी थी। अब हमने पहले तो हटा दी रॉड, अभी जो डिस्टेंस थोड़ी सी थी ना इसको हमने खींच के और बड़ी कर दी, बहुत दूर लिए चले गए। तो जैसे जैसे दूरी बढ़ेगी क्या होगा, इंटरेक्शन कम वीक होता चलेगा, वीक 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 और वीक, राइट। और तो हम अगर इसको बहुत दूर रख दें तो इनके बीच का जो इंटरेक्शन है लगभग बहुत कमज़ोर, या लगभग बोल सकते हैं कि लगभग ना के बराबर है, नो इंटरेक्शन। उस कंडीशन में क्या होगा, इस बॉडी का चार्ज अपने पास रहेगा, इस बॉडी का चार्ज अपने पास रहेगा। तो अगर ये मेटल कंडक्टर है, और मेटल क्या होता है, कंडक्टर, तो इलेक्ट्रॉन्स प्रोटॉन्स आपस में रिपेल भी करेंगे, तो ऐसे डिस्ट्रीब्यूट हो जाएंगे कि पूरी बॉडी पे सिमेट्रिक हो। तो अब ये जो इसका इलेक्ट्रॉन्स है ये पूरे सरफेस पे सिमेट्रिकली फैल जाएंगे, सेम सिचुएशन पॉजिटिव चार्ज के साथ, राइट। तो आपने क्या देखा, रिवाइज कीजिए। पहले लेके आए तो दो, दोनों जब पहली बार लेके आए तो दोनों जो बॉडीज थी उसमें चार्ज आ गया, एक में पॉजिटिव एक में नेगेटिव। थोड़ा डिस्टेंस ट्रेवल, थोड़ा डिस्टेंस उसकी बढ़ा दी तो कोई फर्क नहीं पड़ा, लेकिन जैसे ही हमने उसको हटा दिया तो क्या हो गया, दोनों की जगह चार्ज अट्रैक्शन मोड में आ गया। और अगर हमने उसको बहुत दूर रख दिया तो अब हमें मिल रहा है यूनिफॉर्मली चार्ज, तो दोनों बॉडीज है सेपरेटली, ठीक है। अच्छा, एक एग्जांपल और लेते हैं ताकि और अच्छे समझ में आए। मान लीजिए अब हमारे पास दो की जगह तीन बॉडी है तो क्या होगा। अब देखिए सेम तरीका, हमने कहा कि जब, जब तक चार्ज ट्रेवल कर सकता है, जितना दूर जा सकता है उतना अपोजिट दूर जाएगा, और नेगेटिव यानी कि अपोजिट चार्ज जितना पास आ सकता है उतना पास आ जाएगा। सो, अब यहाँ पे हम लोग पॉजिटिव रॉड लेके आए फिर से। तो पहले वाले जो आपका मेटल बॉल है इसमें नेगेटिव चार्ज यहाँ, ठीक है, और हमें पता है कि यहाँ से क्रॉस कर जाएगा, यहाँ से क्रॉस कर जाएगा, तो लास्ट में हमें कहाँ मिलेगा, इस जगह, राइट। सो अब हमें फिर से पॉजिटिव चार्ज यहाँ मिला। क्या बीच वाले पे कोई चार्ज नहीं होगा? एब्सोल्युटली नहीं होगा। तो यहाँ पे क्या मिलेगा हमें, नो चार्ज। बात क्लियर हो रही है? अब इसी सवाल को अब वो कई बार क्या करेंगे कि चार लगा दिए, पांच लगा दिए, ऐसा कर सकते हैं। अच्छा, एक कॉन्सेप्ट यूज होता है कई बार अर्थिंग का। अर्थिंग का आप मतलब ये समझिए कि किसी बॉडी को कनेक्ट कर देते हैं अर्थ से, right, connect, connection with earth. अब इसमें क्या है, इसमें आप ये समझिए इलेक्ट्रा, जो अर्थ तो बहुत बड़ी है, उसके पास इलेक्ट्रॉन्स का भंडार है, तो वो थोड़े बहुत इलेक्ट्रॉन दे देगी या थोड़े बहुत इलेक्ट्रॉन ले लेगी तो कोई फ़र्क पड़ेगा नहीं, राइट। तो अब कॉन्सेप्ट उसमें ये है कि अगर हम इसको अर्थ, अर्थ से कनेक्ट कर दें, ये सिंबल है, तो अब इसमें से अर्थ से कुछ इलेक्ट्रॉन आ सकते हैं या फिर जा सकते हैं, डिपेंडिंग ऑन द कंडीशन। और पॉजिटिव चार्ज ऊपर है तो इलेक्ट्रॉन आएंगे, राइट, और अगर नेगेटिव चार्ज है तो इलेक्ट्रॉन बॉडी से अर्थ में चले जाएंगे, क्योंकि मूवमेंट तो इलेक्ट्रॉन्स का ही होता है।
तो अभी आपको यहाँ पे समझना है कि जो चार्ज, ठीक है, आपके एक्सटर्नल के पास है उस पर कोई फर्क नहीं पड़ेगा, बाकी चार्ज को अर्थिंग खत्म कर देगी, ठीक है, राइट, ठीक है, ओके। अब ऐसा क्यों होगा ये हम लोग सेकंड चैप्टर में पढ़ेंगे जब हम लोग पोटेंशियल का कॉन्सेप्ट पढ़ रहे होंगे, ठीक है। अभी के लिए आप ये समझ लीजिए कि जो भी एक्स्ट्रा चार्ज है वो कौन सा चार्ज, उस चार्ज को छोड़ के जो नियर बाई है एक्सटर्नल बॉडी के, ठीक, उस चार्ज को ये अर्थिंग खत्म कर देगी, राइट। अब क्या होगा, यहाँ से इलेक्ट्रॉन जाके ये जो पॉजिटिव चार्ज आपको दिख रहा है इसको ख़त्म कर देगा। तो आपको फिर क्या दिखेगा, बॉडी ए पे चार्ज दिखेगा, बॉडी सेकंड पे चार्ज पहले भी नहीं था अभी भी नहीं होगा, लेकिन सी बॉडी या थर्ड बॉडी पे जहाँ पे पहले चार्ज था अब वहाँ पे चार्ज नहीं है। क्लियर है, ठीक है, ओके। नाउ थोड़ा सा और एक सवाल देखते हैं, अच्छा लगेगा आपको। अब देखिए हमारे पास यहाँ पे दो मेटल प्लेट्स हैं जिसको हमने एक बैटरी से कनेक्ट किया हुआ है और एक बॉल लटकाई हुई है जो खुद भी मेटल की है, ठीक है। अब हमें क्या करना है, अभी तो ये लटकी हुई है और कुछ इस तरीके से लटकी हुई है कि ये थोड़ा सा ए प्लेट के पास ज़्यादा है बी से, यानी कि सेंटर में नहीं है, ठीक है, ए के पास ज़्यादा है। अब देखो जैसे ही इसका स्विच ऑन करेंगे, स्विच ऑन करेंगे तो क्या दोनों प्लेट्स पे यहाँ पे देखो पॉजिटिव पॉजिटिव चार्ज इकट्ठा हो जाएगा, यहाँ पे पॉजिटिव दूसरी पे नेगेटिव, ठीक। अब क्या होगा, देखो ये पास किसके ज़्यादा है, ए प्लेट के, एक प्लेट पे कौन सा चार्ज है, पॉजिटिव। तो अब इस बॉल में क्या हो रहा होगा ध्यान से देखो, तो ये जो अगर हम अलग से लिख लेते हैं, ए के पास ज़्यादा है तो ए का इफेक्ट भी ज़्यादा होगा, राइट। सो ए की साइड यहाँ पे चार्ज डेवलप होगा नेगेटिव, बी की साइड डेवलप होगा पॉजिटिव, राइट। अच्छा, हमें पता है जो इंड्यूस्ड चार्ज होता है वो इंड्यूस्ड चार्ज है प्लस जो एक्सटर्नल चार्ज है दोनों के बीच इस तरह से होगा कि अट्रैक्शन हो, राइट। सो अब ये जो बॉल है ना, ये किधर जाना चाहेगी, ये बॉल जाना चाहेगी अब ए की तरफ, ठीक है, राइट, फोर्स के अकॉर्डिंग। और इसका मास भी नीचे होगा, मास एम जी, राइट। अब क्या होगा, हाँ, इसके पास दो फोर्स लग गए इस पर, तो इस दो फोर्स को फॉलो करते हुए इसका हम लोग रिजल्टेंट फोर्स निकालें तो कुछ इस तरह कुछ ऐसा मिलेगा, राइट। अब क्या होगा, ये बॉल सीधी लटकती हुई ना होके थोड़ा सा स्लेंट हो जाएगी depending on the force, right. So जो अभी आपको यहाँ पे दिख रही है सीधी सी, ये क्या दिखेगी हम लोगों को, ऐसी, ठीक है, एक एंगल बना लेगी। एंगल किस किस पे डिपेंड करेगा, दो जो दो फोर्स है ना, एक अट्रैक्शन वाला फोर्स एफ ए और एक आपका एम जी, ठीक है, रिजल्टेंट ये है, चाहे ऐसे थीटा ले लो चाहे ऐसे थीटा ले लो, डिपेंडिंग ऑन जैसे थीटा लोगे उसके अकॉर्डिंग कंपोनेंट चेंज हो जाएंगे, राइट।
तो ये था आपका charging by induction. अगले लेक्चर में हम लोग देखेंगे कूलम्स लॉ, राइट। तब तक के लिए आप खुश रहिए, पढ़ते रहिए और प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you and have a nice day.